अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज के वीडियो में आपके शेयर करने जा रही हूँ एक ऐसा WINTER GLOW facial जिससे आपके फेस की जो डिस्कलरेशन है स्पेशली, या जो आपके फेस के डार्क एरियाज हैं या सन टैन हो गया है, वो काफ़ी हद तक बेहतर हो जाएगा। मैं बहुत से जो है होम रेमेडीज़ यूज़ करती हूँ ये, लेकिन सबसे फेवरेट जो मेरा होम रेमेडी है वो ये क्विक और इंस्टेंट जो है ये कॉफ़ी facial आप इसको कह सकते हैं, इंस्टेंट कॉफ़ी मास्क आप इसको कह सकते हैं। इससे एकदम से आपकी स्किन जो है वो ब्राइट हो जाती है, जो टैनिंग होती है या थोड़ा सा जो कलर डल हुआ हुआ होता है वो एकदम से आपका जो है वो ब्राइट हो जाता है, फ्रेश हो जाती है स्किन। इस मास्क में जितनी भी चीज़ें शामिल की हैं वो आपके किचन में एवरी टाइम मौजूद होती हैं। अच्छा, ये जो मास्क है वो टीनेजर्स के लिए, जिनकी सेंसिटिव स्किन है उनके लिए, जिनकी जो है वो स्किन पे मतलब कोई चीज़ अप्लाई नहीं करते, केमिकल से दूर रहना चाहते हैं, उनके लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही इंस्टेंट जो बन जाने वाला मास्क है। तो चलिए बगैर टाइम से हम लोग देखते हैं कि इस मास्क को कैसे बनाना है।
तो इस मैजिक WINTER GLOW facial और फेस मास्क बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे चाहिए कॉफ़ी। कॉफ़ी जो है यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ वो नेस्कैफ़े का गोल्ड कॉफ़ी। आपके पास जो भी हो आप लोग यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है जी राइस फ्लावर यानी चावलों का आटा, और उसके बाद है जी हनी यानी शहद, और साथ में हमें चाहिए छोटा सा लीमू। अब आपने वीडियो को एंड तक देखना है, स्किप नहीं करना। इसे मैं आपको प्रॉपर तरीका बताऊंगी कितनी क्वांटिटी लेनी है और कितने टाइम बाद इसको यूज़ करना है और आपको इसको किस किस टाइम पे लगा सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैं फेस के लिए बना रही हूँ, आप चाहें तो क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने जो है हाथ पाँव पे लगाने के लिए भी। यहाँ पे मैंने हाफ़ टेबल स्पून ले लिया जी कॉफ़ी। कॉफ़ी जो है ये हमारे कम्प्लेक्शन को बेटर करने में, हमारे सन टैन को रिमूव करने में और स्किन को फ्रेश करने में बहुत अच्छे से वर्क करती है। अब यहाँ पे मैं ऐड करूँगी जी हाफ़ टेबल स्पून ही मैं इसमें राइस फ्लावर यानी चावलों का आटा ऐड करूँगी। ये हमारे कम्प्लेक्शन को बेटर बनाने में, डार्क स्पॉट को कम करने में, आपकी स्किन को स्मूथ करने में और स्मूथली एक्सफोलिएट करने में बहुत ज़बरदस्त काम करता है। साथ में जी हमें जहाँ पे चाहिए पिंच ऑफ टर्मरिक यानी हल्दी की एक चुटकी आपने इसमें ऐड करनी है जो हम खाने में इस्तेमाल करते हैं। अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी हो तो आप दो चुटकी तक इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इससे मेक श्योर कि ज़्यादा ना इसमें ऐड करें ताकि ये एक येलोइश जो है वो कलर आपके फेस पे नहीं तो आ जाएगा। इसके बाद अभी हम इसमें ऐड करेंगे हनी। हनी अगर आप, आपके पास ऑर्गेनिक हो तो ज़्यादा बेटर है, लेकिन ये मार्केट बेस्ड था तो इसलिए मैंने इसमें ये ऐड किया है। जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे ऑलमोस्ट हाफ़ टेबल स्पून के बराबर जो है मैंने इसमें हनी ऐड किया है और ताकि इसका अच्छे से एक पेस्ट बन जाए। इसमें मैंने पानी का जो है वो इस्तेमाल नहीं किया है। तो आपने हनी से ही इस पेस्ट को आपने बनाना है, जितना भी आपको ज़रूरत पड़े थोड़ा थोड़ा करके आपने ऐड करना है और इससे ही आपने इसका पेस्ट जो है वो तैयार करना है।
अब हम साथ में देख लेते हैं जी लेमन। लेमन जो है आपने इसी का, ये छोटे साइज़ का मैंने लेमन लिया है। अब इसका आपने हाफ़ लेमन लेना है, इसमें से सीड्स जो है वो आपने अलग कर लेने हैं और इसमें जो है आपने ये वाला आधा जो है लेमन वो इसमें ऐड कर देना है। जो लेमन है ये नेचुरल इसके अंदर ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। जिस तरह हम ब्लीच क्रीम यूज़ करते हैं तो ये उस तरीके का काम हमारी स्किन पे करता है। और जो हनी इसमें ऐड किया है ये आपकी स्किन को मॉइस्चराइज़ करेगा, प्लम बनाएगा, खूबसूरत एंड स्मूथ बनाएगा। साथ में जो टर्मरिक हमने ऐड किया है वो आपके जो है वो मुलाजमा हो गया, पिगमेंटेशन हो गया, डार्क स्पॉट्स हो गए या डिस्कलरेशन हो गया, सन टैन हो गया, ये तमाम चीज़ों पे बहुत अच्छे से वर्क करता है। तो ये एक कॉम्बो है हर चीज़ का, ये पेस्ट अगर आप इसको बना लेते हैं, ये मास्क इतना रिच है, इसकी इतनी अच्छी प्रॉपर्टीज़ हैं आपकी स्किन के लिए, आपकी स्किन बहुत ही खूबसूरत और सपल हो जाएगी। तो आपने इसको अच्छे से इस टाइम तक मिक्स करना है जब तक ये कंप्लीट अच्छा सा पेस्ट ना तैयार हो जाए। इसमें जितनी भी हमने चीज़ें ऐड की हैं वो बहुत ही अच्छी हैं स्किन के लिए, बहुत ही खूबसूरती से आपकी स्किन पे काम करेंगी। और ये मास्क लगाने के बाद आप एक इंस्टेंट अपने फेस पे जो है वो शाइन और ब्राइटनेस देखेंगे, आपकी स्किन एकदम से जो है वो फ्रेश हो जाएगी। जिस तरह डल हो रहा होता है कलर या विंटर में वैसे ही स्किन बड़ी ड्राई और रफ़ हो रही होती है, तो तो इस फेस मास्क से जो है वो आपकी स्किन काफ़ी अच्छी प्लम्प हो जाती है, फ्रेशनेस आती है, ब्राइट हो जाती है, मतलब काफ़ी ज़्यादा फ़र्क हो जाता है और ये इंस्टेंट रिज़ल्ट आपको देता है। ये नहीं है कि आपने आज अप्लाई किया तो तीन दिन बाद आपको देखने को मिलेगा, या आपने ये आपको इंस्टेंट रिज़ल्ट देगा। कॉफ़ी का मास्क ऐसा ही मास्क है, आपने अगर कहीं भी जाना हो, अगर आपके पास ज़्यादा टाइम ना हो तो सिंपल आपने इसी मास्क को बनाना है, बीस मिनट अपने फेस पे रखना है, उसके बाद आपने फेस वॉश कर लेना है, तो आपको इंस्टेंट रिज़ल्ट जो है वो इसके देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पे मैं हल्के हाथों से अपने पूरे फेस पे जो है ये अप्लाई कर दूँगी ताकि ये अच्छे से जो है फेस पे स्टिक हो जाए। अच्छा, इसको आपने बहुत ज़्यादा रगड़ना नहीं है फेस पे, हल्के हाथों से ही मलते हुए आपने इसको लगाना है फेस पे। जिस तरीके से हम उपटन लगाते होते हैं इस तरीके से आपने हल्के हाथों से इसको पेस्ट की तरह पूरे फेस पे आपने इसको अप्लाई कर देना है और ट्वेंटी मिनट्स तक आपने इसको अपने फेस पे रखना है। और ट्वेंटी मिनट्स के बाद आपने इसको फिर रिमूव करना है। वो भी मैं आपको तरीका बताऊंगी आपने इसको रिमूव किस तरीके से करना है। तो आपने स्किप नहीं करना वीडियो को, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक चैनल सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। तो देखें यहाँ पे मैंने अपने पूरे फेस पे ये मास्क अप्लाई कर दिया है। इसको कोई भी यूज़ कर सकता है, टीनेजर्स यूज़ कर सकते हैं, स्कूल गोइंग, कॉलेज गोइंग आप लोग यूज़ कर सकते हैं। आप लोग चाहें तो इसको डेली बेसिस पे यूज़ करें या आप चाहें तो अल्टरनेट डे पे। अगर डेली यूज़ करेंगे तो इसके आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, आपकी स्किन एक्सफोलिएट हो जाएगी, डेड स्किन रिमूव हो जाएगी। आप चाहें तो अल्टरनेटिव डे पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं या फिर आप इसको एटलीस्ट वीक में ट्वाइस या three times in a week आप इसको काइंडली ज़रूर इसको अप्लाई करें अपने फेस पे अच्छे रिजल्ट्स के लिए। अब जो मिक्सचर रह गया था मैं उसको हाथों पे भी लगा लूँगी। आप इसको हाथों के लिए भी बना सकते हैं, जितनी आपको क्वांटिटी चाहिए आप उतनी ही इसमें बनाएं और इसको आप हाथों पे भी लगा सकते हैं और पाँव पे भी। नहीं, इससे भी बड़ी अच्छी फ्रेशनेस आ जाती है आपके हाथों और पाँव पे। तो यहाँ पे देखें कम्प्लीटली मैंने जो है ये अप्लाई कर दिया है। अब इसको 20 मिनट तक मैं अपने फेस पे रखूँगी।
अब 20 मिनट बाद मैं आपसे मिलती हूँ और आपको बताती हूँ नेक्स्ट स्टेप हमने किस तरीके से इसको रिमूव करना है, मैं आपको वो बताऊँगी। तो देखिए यहाँ पे 20 मिनट हमारे हो गए। अभी हाथों को आपने गीला कर लेना है और गीले हाथों से आपने हल्के हल्के आपने मसाज करना है। दोबारा से उसी फेस मास्क पे लगाए हुए आपने जो है इस पे मसाज करना है। डायरेक्टली आपने फेस वॉश नहीं करना। आपने एटलीस्ट एक मिनट के लिए जो है इसको मसाज करते रहना है। एक मिनट के बाद ही आपने जाके फेस जो है वो वॉश करना है। सर्कुलेशन में अच्छे से हल्के हाथों से रगड़ना नहीं है फेस को, आपने सिर्फ मसाज ही करना है इस फेस मास्क के ऊपर, फिर आपने अपने फेस को वॉश कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने फेस वॉश कर लिया है। You can see the result, कितना फ्रेश हो गई है स्किन और कितना ब्राइट हो गई है स्किन, आप देख सकते हैं। इससे बहुत इंस्टेंट रिज़ल्ट आपको मिलेगा, आपकी स्किन एकदम से फ्रेश हो जाएगी। अगर आप इसको कंटिन्यूसली यूज़ करते हैं तो दो से तीन मंथ के बाद आप देखेंगे आपकी स्किन के तमाम प्रॉब्लम जिससे दूर हो जाएंगे। अगर आपको डार्क स्पॉट्स का इशू है तो भी वो रिमूव हो जाएंगे और आपकी स्किन एकदम से ब्राइट और स्किन आपकी बहुत ही क्लियर और फ्रेश हो जाएगी। इसके बाद आपने मॉइस्चराइज़ करना बिल्कुल भी नहीं भूलना स्किन को फेस वॉश करने के बाद। यहाँ पे जो मैं मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ वो यहाँ पे मैं आपको आगे जाके वो स्टेप भी बताती हूँ कि आपने किस तरीके से स्किन को जो है मॉइस्चराइज़ करना है। और अगर आपके पास कोई भी मॉइस्चराइज़र ना हो मार्केट बेस्ड, तो आप घर में कोई सा भी आपके पास ऑयल हो, लाइक आलमंड ऑयल हो या ऑलिव ऑयल हो या आपके पास कोकोनट ऑयल हो, उसके तीन से चार ड्रॉप आपने लेने हैं। यहाँ पे जो मैं यूज़ कर रही हूँ वो एक्स्ट्रा वर्जिन जो है वो ऑलिव ऑयल है, क्योंकि इससे स्किन आपकी बहुत खूबसूरत हो जाती है। अगर आपको स्प्लिट एंड का प्रॉब्लम है तो आप उस पर भी ये ऑलिव ऑयल जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, उससे ये प्रॉब्लम आपका दूर हो जाएगा। तो अब हमने जो है फेस को अच्छे से जो है वो मसाज करना है। खाली आपने इसको लगाना नहीं है ऑयल को, आपने इसका अच्छे से जो है मसाज करना है। आपकी स्किन इससे और अच्छे से जो है वो ब्राइट हो जाएगी, क्योंकि स्किन में जो है ब्लड का फ्लो अच्छा हो जाएगा, तो इससे आपकी स्किन मज़ीद अच्छी हो जाएगी। तो देखें यहाँ पे अपने हल्के हाथों से इसको पहले अप्लाई करना है, उसके बाद ही आपने अपने फेस पे जो है वो मसाज करना है। और जितने भी प्रेशर पॉइंट हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए आपने जो है वो मसाज करना है फेस का। इससे आपकी काफ़ी अच्छे से आपका फेस डिफाइन हो जाता है। अगर आप ये टेक्निक रोज़ यूज़ करते हैं तो इससे आपका फेस काफ़ी अच्छे से डिफाइन हो जाएगा, प्लस जो है वो आपकी स्किन भी बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो यहाँ पे आपने इसको मसाज करना है हल्के हाथों से पूरे फेस पे। आपने आलमोस्ट दो से तीन मिनट के लिए जो है वो फेस मसाज करना है ऑलिव ऑयल से, क्योंकि ऑलिव ऑयल एक ऐसा ऑयल है जो इजीली अब्जॉर्ब हो जाता है आपकी स्किन में, प्लस आपकी स्किन को बहुत से बेनिफिट मिलते हैं। अगर आप ऑलिव खाते भी हैं तो भी आपकी स्किन बहुत खूबसूरत हो जाती है। तो दो से तीन मिनट मसाज करने के बाद यहाँ पे मैंने ले लिया जी वैसलीन, जो कि पेट्रोलियम जेली होती है। अब उसको अच्छे से आपने अपने फिंगर पे जो है वो रब करना है और रब करने के बाद जो आपके सेंसिटिव एरियाज़ हैं वहाँ पे आपने अप्लाई करना है, लाइक अराउंड द नोज़ और माउथ एरिया पे और अंडर आइज़, इस तरह से आपने इसको अप्लाई करना है। पूरे फेस पे अप्लाई करने के बाद आपने इसको छोड़ देना है। तो आपकी स्किन बहुत अच्छे से जो है वो हाइड्रेट भी हो जाएगी क्योंकि विंटर है, इसलिए आपने ये दो स्टेप लाजमी करने हैं ताकि आपकी स्किन बहुत ही अच्छे से ग्लो करे और आपकी स्किन फ्रेश हो जाए और अंदर से आपकी स्किन हील हो जाए। So here is the final result, you can see कितना अच्छे से जो है मेरा फेस जो है वो ग्लो कर रहा है। तो ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो मेरा अच्छा लगा होगा।
अगर चैनल पे आप लोग न्यू हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपसे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। और मिलते हैं फिर इस तरह की एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा।